नमस्कार आदाब मैं हूँ प्रविन और आप देख रहे हैं न्यूस्क्लिक का डेली रॉंड़ अप शो आई नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्ख्यों पर दाबोलकर हत्या काट उच न्यायाले ने आरोपी विक्रम भावे को जमान अद दी कोविड-19 वैक्सीन के लिए सिमित T.E.R.I.P.S. त्याव का समर्थन करेगा यूएस जनता की चीक कोड की फटकार कोरोना पर क्यों बेफिक्र मोदी सरकार केरल कोविड-19 से निपटने के उपायों को मजबूत करेगा चिकित साविदार्थियों की मदद ली जाएगे और आखिर में कोरोना अपडेट देश में रिकॉर्ड 4,12,000 नए मामले एक दिन में सबसे जादा 3,980 मरीजों की मौत बंबई उच्च नियायले ने 2013 में तर्कवादी नरेन दाबोलकर की हत्या के मामले में आरोपी विक्रम भावे को ब्रेस्पतिवार को जमानत दे दी दाबोलकर की पूने में 20 अगस 2013 को गोली मार कर हत्या कर दी गई थी भावे पर घटना में शामिल दो आरोपियों सचिन अंदूरे और शरत कालसकर की मदद करने का आरोप है न्यायमूर्थी एशस सिंदे और न्यायमूर्थी मनिश पिपले की पीठ ने भावे को एक लाग रुपई के मुचलके पर जमानत दी और उसे एक महिने तक हर दिन और फिर दो महिने के लिए हर दूसरे दिन पूरे में संबंदित थाने में हाजिर होने का निर्देश दिया अदालत ने भावे से मामले की सुनवाई में पेश होने और किसी भी सबूत से छेचान नहीं करने और गवाहों को प्रभावित नहीं करने और किसी भी तरह से अवैत गती वीडियों से भी दूर रहने का निर्देश दिया है CBI के तरफ से पेश अधिवक्ता संदेश पार्टील ने आदेश पर रोग लगाने का अनरोध किया हाला कि उच नयाले ने इसे इंकार कर दिया पब्लिक हेल्थ अक्टिविस्ट नागरिक समाज संगटनों और ग्लोबल साउध नेशन्स के नेतितु में अंतराष्टी गडबंदन के बरते दबाओ के बाद सन्यतु राज अमेरिका ने अंतरता कोविन-19 वैक्सीन को लेकर इंटिलेक्च्वल प्रॉपर्टी राइट्स वेवर को लेकर जुग गया है बुद्धवार पाँच माई को अमेरिकी व्यापारी प्रतिनीदी कैथरिन ताई ने गोशना की कि अमेरिका का जो बाइडन प्रशासन कोविन-19 वैक्सीन के लिए सिमित T.E.R.I.P.S. त्याक का समर्थन करेगा एक बयान में इस निर्नाई की घोशना करते हुए ताई ने कहा कि असाधार परिस्तितियां असाधार उपायों की मांग करता है आगे उन्होंने कहा कि राश्पती जो बाइडन और उप राश्पती कमला हैरिस बौधिक संबंदा सुरक्षा में दिरिर्टा से विश्वास करते हैं लेकिन इस महामारी को समाप्त करने की सेवा में COVID-19 के टीकों के लिए उन्हों सुरक्षा की त्याग का समर्थन भी करते हैं ताई ने यह भी कहा कि टीके के लिए भारत और डचिड अफरिका TRIPS यानि Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights द्वारा प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए अमेरिका विशुप व्यापार संग्ठन में वारता में भाग लेगा हाला कि अधिकाश Global South Nations ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया है लेकिन अमीर देश अभी भी इससे अलग थलग है सिर्फ जनता ही नहीं अब तो कोड भी कहने लगी है कि ये ऑक्सिजन की किल्लत से हो रहा जनसंगार है मतलब साफ है कि कोरोना वारत से जादा ये शासकी यानि कुव्य वस्ता लोगों को मार रही है लेकिन मोदी सरकार ने अपना रवाईया अब तक नहीं बदला कोरोना मौतो और ऑक्सिजन किल्लत से ध्यान हटाने के लिए बंगाल में चुनाव बाद हिंसा के विरुद भाजपा अब ममता बेनाजी शासन के खिलाब धर्ना प्रदशन कर रही है आए देखते हैं वरिश पत्रकार उर्मिले जी का या विश्लेशन दोस्तो बंगाल में चुनाव हारने के बाद भारती जनता पार्टी ने अभी भी जनता के जनादेश के सम्मान में अपना सर नहीं नवाया है अब वो इस बात का बहाना करके कि यहां बहुत हिंसा हो रही है चुनाव के बाद और सिर्फ बीजेपी के लोगों के खिलाप हो रही है वो पूरे राज्य में क्या पूरे देश में धरना दे रहे हैं सवाल यह है कि कोरोना की इस महामारी में क्या बंगाल के कुछे खलकों की हिंसा इतना बड़ा विशा है कि कोरोना महामारी और अक्सीजन क्राइसिस और तबाम चीजों में सरकार को सताधारी दल को अपने लोगों को जोंकने के बजाए कि इस क्राइसिस को कैसे वो एड्रेस क और जो फुटेज बहुत सारे जारी किये गए हैं हिंसा के उसमें दिल्चस्प बात यह है और बड़ी आश्रजनक बात है कि उसमें आल्ट न्यूज ने उन चित्रों की उन तस्वीरों की खोज परताल के बाद यह बताया है कि उसमें कई बंगलादेश के हैं और बहुत पु तस्वीरें जो बंगाल की हैं वो अगस्त 2020 की हैं और निश्चित रूप से कुछ आज की भी हैं हाल की भी हैं यानि कल और आज की बीज की हिंसा निंदनी है एक जनलिस्ट के रूप में मैं इसकी कड़े शब्दों में भरसना करता हूं चाहे जिन लोगों ने भी की हो हिंस हिंसा की पड़ताल होनी चाहिए लेकिन याद रखिए कल तक राज्य चुनावायो के अंडर में था प्रशासन उसका था राज्यपाल महोदे अगवाई कर रहे थे एक तरह से राज्यपाल होने की कार ना थे लेकिन ममता बनर जी जो आज शपत ग्रहन की हैं सारा दारों मदार उन पर डालना मैं समझता हूं कि यह जनादेश का निराधर है अगर ममता बनर जी टेकोवर करने के बाद भी हिंसा को नहीं रोक पाती है निश्चित रुप से उनकी निंदा होनी चाहिए उनकी आलोचना का एक तरह से कवच के रूप में इस्तेमाल करना भारती जनतापाटी द्वारा ये बेहत अपसोसनाक है दुर्भागेपून है महामारी ये चीज नहीं है ये महामारी वो चीज नहीं है कि आप ध्यान हटाते रहें लोगों का अन्य जैसे मसले आपके थे कभी आर्थिक माम मामला कभी कोई रायनितिक आपसे गलती होती थी तो फॉरण कोई नकोई आप अब भाहना धोंड कर कोई बड़ी घटना कोई करा देना या कहीं कोई और मामला उठवा देना संसद या संसद के बाहर ये वो मसला नहीं है ये मनुष्यता पर बड़ा खत्रा है देश पर ब विद्धी के बीच राजसरकार ने जमीनी हालत से निपढ़ने के लिए मेडिकल की पढ़ाई कर रहे विद्धार्थियों और सरकारी अधिकारियों की तैनाती कर कोरोनावाय संक्रमण के खिलाब उपायों को मजबूत करने का फैसला किया है केरल में बुद्धवार को कदम उठाये जाएंगे विजयन ने अधिकारियों के साथ हालात की समिक्षा करने के बाद कहा कि वाड इस्तर की समीतियों को मजबूत करने के निर्देश दिये जा रहे हैं तता इलाके के मेडिकल छात्रों को तुरित प्रक्रिया टीम में शामिल किया जाएगा उन्होंने समादाता समेलन में कहा कि पिठासीन अधिकारियों के साथ साथ विदासभा चुनावा की प्रक्रिया में शामिल हुए सभी अधिकारियों को इन समीतियों और टीमों में शामिल किया जाएगा केंदी स्वास मंत्राय दवारा आज गुरुवार यानी 6 मई को जारी आगड़ो करनुसा देश में पिछले 24 गंटों में कोरोना के रिकॉर्ड 4,12,262 नए मामले दर्ज किये गया है इसके अलावा कोरोना से एक दिन में सबसे जादा 3,980 मरीजों की मौत हुई है साथी 20 देश भर में कोरोना से पिरित 3,29,113 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 89,199 मामलों की बढ़ उतरी हुई है देश में कोरोना के मामलों की संक्या बढ़ कर 2,10,47,410 हो गई है जिन में से अब तक 2,30,168 लोग अपनी जान गवा चुके हैं देश में कोरोना से पिरित 81,09,98 फीस दी यानि एक करोड़ बहतर लाग 80,844 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संक्या बढ़ कर 35,6,398 हो गई है आज के डेली राउंड़ अब में बस इतना ही म्यूस क्लिक के यूटिब चैनल को सब्सक्राइब करें साथी देश और दुनिया के अन्य कबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिस वेबसाइट भी जरूर देखें फेस्बुक, इंस्टागाम और ट्रिटा पे हमें फॉलो करें न्यूस क्लिक देखने के लिए शुक्रिया